हेलो फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियोस के अंदर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं काफ़ी कुछ क्लासिफिकेशन की। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग polymer को क्लासीफाई करेंगे on the basis of nature of monomer. ठीक है, मतलब कि आ, जो monomer है उसके नेचर के हिसाब से हम लोग को क्लासिफिकेशन करना है। अब नेचर ऑफ monomer से आप क्या समझते हैं, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, तो मैं यहां पर अगर आपसे बोलूं कि नेचर ऑफ monomer, क्या नेचर ऑफ monomer, ठीक है, मतलब मेरे पास एक जो polymer है, polymer क्या होता है, polymer जो है मेरा, मान लो कोई monomer था मेरा, ए कोई monomer था, इस ए monomer के बहुत सारे ए ए मोनोमर्स को मैं जोड़ते जाऊंगा, ठीक है, और मुझे यहां से कुछ एक टाइप का polymer मिल जाएगा। ठीक है, एक तो ये हो गया। या फिर मैं क्या करूं दोस्तों, एक मेरा monomer था ए, एक monomer तो मेरा था ए, एक monomer मेरा था बी। अब मैं क्या कर रहा हूं, एक ए ले लिया, एक दूसरे का बी ले लिया, फिर एक ए ले लिया, फिर एक बी ले लिया, फिर ऐसे चलता जाएगा और मैं यहाँ पर एन टाइम तक ये चीज देखता जाऊंगा। तो मुझे एक polymer तो ये मिला, एक polymer ये मिला। तो नेचर से क्या समझे आप, मैं वो बताना चाह रहा हूं। नेचर मतलब क्या सेम monomer से ही polymer बना है या फिर अलग-अलग दो टाइप के monomer से मिलकर polymer बना है या फिर दो से ज्यादा monomer से मिलकर polymer बना है, उसके हिसाब से हम लोग क्लासीफाई करेंगे किसको, polymer को। समझ पाए? तो दोस्तों यहां पर मैं आपको दो एग्जांपल्स दिया हूं। एक कि सेम यूनिट मेरी क्या हो रही है, रिपीट हो रही है, मतलब कि सेम जो बेसिक यूनिट थी या सेम monomer था वो मेरा एन टाइम्स रिपीट हुआ और इसकी वजह से एक polymer मुझे देखने को मिला। ठीक है, सेकंड में बताया मैंने क्या कि एक पॉली एक monomer था, दूसरा monomer था, मतलब दो monomer मेरे बार बार रिपीट हो रहे थे और इन दोनों monomer की वजह से मुझे एक polymer मिला। ठीक है, तो दोनों का अलग-अलग अपना अपना महत्व है। तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ monomer units है या नेचर ऑफ monomer के हिसाब से जो बोला गया है वो यही है कि कौन से टाइप का monomer वहां पर रिपीट होके polymer का फॉर्मेशन किया है, उसी के हिसाब से हमको क्लासिफिकेशन करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो दो टाइप के यहाँ पर क्लासिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे। एक जो है मेरा है होमोपॉलीमर, दूसरा मेरा है कोपॉलीमर। अब दोस्तों यहाँ पर आपको होमो से समझते होंगे आप क्या, होमोस का मतलब होता है एक जैसा, एक जैसे, ठीक है, और को मतलब मैं बता सकता हूं आपको अलग-अलग समझने के लिए, ठीक है, अलग अलग।
ठीक है, तो जो हमारे मोनोमर्स है, मोनोमर्स जिसको हमने सेलेक्ट किया polymer बनाने के लिए, अगर एक जैसे polymer वहां पर यूज हो रहे हैं या एक जैसा monomer रिपीट हो रहा है तो वहां से जो polymer बनेगा उसको हम लोग नाम दे देंगे होमोपॉलीमर। अगर अलग-अलग monomer units रिपीट होने के बाद जो polymer बन रहा है उसको नाम दे देंगे कोपॉलीमर्स। I think ये चीज क्लियर हो गई होगी। आगे अगर बात करें इसी के अंदर दोस्तों हम लोग, तो वो क्या कहते हैं, जो होमोपॉलीमर है, अब इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो मैं होमो का मतलब समझा दिया हूं। होमो मतलब हो गया क्या, एक जैसे। जब क्या बोले, बहुत सारी, जब when, when मैं अगर यहां से बोलूं when large number of, when सुनिएगा definition, when large number of same monomer, monomer combine to form a polymer is known as a homopolymer. समझ पाए? जबकि एक सेम टाइप का monomer बार बार जुड़ते जाएगा दूसरे monomer से, तो वहां से जो polymer हमको मिलेगा उस पर्टिकुलर टाइप के polymer को नाम दे देंगे होमोपॉलीमर। बहुत बेसिक सी डेफिनेशन थी जो मैं आपको बता दिया है। देखो polymer वह polymer जिसके अंदर केवल और केवल एक टाइप का monomer है, ठीक है, उस पर्टिकुलर टाइप के polymer को नाम दिया गया है क्या, होमोपॉलीमर। या फिर मैं बोलूं, एक डेफिनेशन मैं आपको पहले लिख के बताया था, दूसरी डेफिनेशन आपके सामने रखी हुई, ठीक है। तो दोनों डेफिनेशन मेरे ख्याल से क्लियर हो गई होगी कि एक ऐसा polymer जिसके अंदर एक ही टाइप के मोनोमर्स बार-बार रिपीट हो रहे हैं, उस पर्टिकुलर टाइप के polymer को हम लोग कह देंगे होमोपॉलीमर, ठीक है। आगे इसी के अंदर बात करते हैं एग्जाम्पल, जैसे पॉलीइथीन हो गया, पीवीसी हो गया, नाइलॉन 6 हो गया। दोस्तों पॉलीइथीन, पीवीसी और नाइलॉन, इसके अंदर सेम, पॉलीइथीन के अंदर भी क्या होता है, सेम monomer जो होता है रिपीट होता है, सेम monomer, monomer रिपीट। इसके अंदर भी सेम monomer रिपीट होता है, इसके अंदर भी सेम monomer रिपीट होता है। जैसे पॉलीथीन के अंदर जो होता है दोस्तों, ये मेरा होता है C H two C H two, that is ethene जो होती है, ये इथीन एक monomer होता है जो कि बार-बार रिपीट करता है और कैसे फॉर्मेशन देता है ये C H two C H two और होल एन ये देखने को मिलेगा आपको, किसके अंदर, पॉलीइथीन के अंदर। तो ये monomer है मेरा C H two C H two, बार बार रिपीट होते जाएगा, बार बार रिपीट होते जाएगा। तो इस पर्टिकुलर टाइप के polymer को मैं नाम दे दूंगा होमोपॉलीमर। जैसे कि मैं आपको होमोपॉलीमर के एग्जांपल्स बता दिया हूं, कौन कौन सा है, पॉलीइथीन हो गया, पीवीसी हो गया, नाइलॉन सिक्स हो गया, या और भी बहुत सारे, अ, इसके एग्जाम्पल से। अगर आपको कोई एग्जाम्पल याद है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो इसके अंदर आगे डिस्कशन करते हैं अब हम लोग। अब जो होमोपॉलीमर है इसको किस तरह से हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको रिप्रेजेंट करने के अलग-अलग फॉर्म्स हैं, लेकिन सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं होमोपॉलीमर के बारे में। तो जो होमो है, जैसे कि मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया हूं कि इसमें अंदर सेम यूनिट्स रिपीट होती है। तो यहाँ पर जो monomer है हमारा, सपोज उस monomer को हमने नाम दिया है ए। क्या बोले, जो monomer यूनिट है या जो मोनोमेरिक यूनिट्स है मेरी वो है ए। तो ये जो ए है एक monomer है, ये भी monomer है, तो बहुत सारे एन टाइम्स मेरा जो ए monomer है वो क्या कर रहा है, रिपीट होते जा रहा है। अब जैसे जैसे ये monomer मेरा रिपीट होते जाएगा, एन टाइम्स इसने रिपीट हुआ, तो इसको मैं इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकता हूं, ये ए और दिस इज व्हाट एन। ये चीज मेरी हो गई क्या दोस्तों, polymer. ए तो मेरा है monomer और ये जो ए और ये एन जो इसके साथ है इसको हमने नाम दे दिया polymer. अब ये ए जो है ना, ए कोई सा भी monomer हो सकता है, ए भी क्या बोल सकता हूं इसको, any type of monomer, any monomer, ठीक। तो यहां तक चीज क्लियर हो जानी चाहिए कि होमोपॉलीमर क्या होता है और किस तरह से इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। I hope ये चीज यहां तक आपको क्लियर हो गई होगी। तो अब हम लोग सेकेंड टाइप का जो polymer है उसकी तरफ मूव करते हैं और वो है हमारा कोपोलीमर, ठीक है दोस्तों। कोपोलीमर जो है, जो हमारा होमोपॉलीमर था, होमोपॉलीमर इसका जस्ट बोल सकते हैं हम अपोजिट होता है। होमोपॉलीमर का अपोजिट, अगर याद रखने के तरीके बता रहा हूं मैं, होमोपॉलीमर का ऑपोजिट या फिर उल्टा कौन हो जाएगा मेरा, कोपोलीमर, ठीक है। मतलब कि होमोपॉलीमर के अंदर क्या थी, सेम monomer यूनिट थी, सेम monomer यूनिट मेरी क्या हो रही थी, रिपीट हो रही थी, सेम monomer यूनिट रिपीट होती थी। लेकिन कोपोलीमर के अंदर दोस्तों अलग-अलग यूनिट्स आती है, अलग अलग यूनिट क्या होगी, रिपीट होगी, अलग अलग यूनिट रिपीट होगी, समझे। इसके अब हम डिटेल में देखते हैं। तो ये तो जस्ट मैं आपको याद रखने का तरीका बताया हूं कि होमो के अंदर सेम monomer यूनिट रिपीट होती थी, वहीं पर को के अंदर क्या होगा, अलग-अलग यूनिट्स रिपीट होती है, ठीक। तो आइए इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है definition, polymer in which are comprising of more than one, generally two types of monomer are called as क्या, कोपोलीमर। ध्यान दीजिएगा, मैं आपको थोड़ी देर पहले बताया था, क्या मैं आपको बताया था कि कोपोलीमर के अंदर, कोपोलीमर के अंदर आपको जनरली, अ, मोर देन, क्या बोला मैं बोला था आपसे, more than two type, more than two, अ, ये बोला था मैं आपको, ये बताया था थोड़ी देर पहले कि या तो आपके पास दो टाइप के monomer हो या फिर दो से ज्यादा हो, दो से ज्यादा monomer हो, तो वहां से जो polymer आपको बनता है उसको हम लोग नाम दे देते हैं क्या, कोपोलीमर। यहाँ पर डेफिनेशन में भी यही लिखा है कि कोई polymer, ऐसा polymer जिसके अंदर मोर देन वन बोल दिया इसने, या तो दो हो जाए या फिर दो से ज्यादा हो जाए, monomer यूनिट्स अगर रिपीट करती है तो वहां से जो polymer मिलता है उसको नाम दे देते हैं क्या, कोपोलीमर्स। क्लियर हुई चीज? तो यही मैं यहां पर आपको एक्सप्लेन करना चाह रहा था। तो कोपोलीमर समझ में आया होगा कि ऐसा polymer जिसके अंदर मोर देन वन, जनरली दो लेते हैं, दो से ज्यादा भी monomer यूनिट्स हो सकती है, अगर वो रिपीट करती है अपने आप को एक पर्टिकुलर, अ, टाइम पर या पर्टिकुलर पैटर्न में, तो वहां से हमको क्या मिलता है, कोपोलीमर मिलता है। जैसे कि नाइलॉन सिक्स सिक्स हो गया, टेरिलीन हो गया, एस बी आर हो गया, इसके ये सारे एग्जाम्पल्स हैं, अ, किसके, कोपोलीमर के। इनके बारे में हम लोग डिटेल में देखेंगे, तो इसलिए अभी मैं इनको आपको यहाँ पर ज्यादा नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। जब हम इनकी प्रॉपर्टीज वगैरह पढ़ेंगे तब इनको डिटेल में देख लेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों कि जो कोपोलीमर है, ठीक है, उसको हमने फर्दर क्लासिफाई किया है four type on the basis of relative arrangement. क्योंकि मैं आपको बताया कोपोलीमर के अंदर दो मोनोमर्स, मतलब मान लो एक monomer था मेरा ए, एक monomer था बी, तो इन दोनों की जो रिलेटिव पोजीशन है, रिलेटिव पोजीशन से अरेंजमेंट की, ठीक है, उनके हिसाब से मैंने जो कोपोलीमर से इसको फिर से क्लासिफाई किया है, उसकी बात हम लोग करेंगे, ठीक है। तो ये स्लाइड्स मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो जानी चाहिए। अब हम, अ, आगे बात करते हैं इसके अंदर जो रिलेटिव अरेंजमेंट है उसके क्लासिफिकेशन की, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, on the basis of arrangement of monomer units with respect to each other. ध्यान रहे ये जो चीज है हमारी ये कोपोलीमर के अंदर ही आ रही है। किसके अंदर आ रही है? कोपोलीमर के अंदर। सबसे पहला जो टाइप हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा अल्टरनेट कोपोलीमर। जैसे कि नाम से क्लियर हो रहा होगा, मान लो कोई मेरा monomer थे, मोनोमर्स कौन कौन से हो सकते हैं, एक था मेरा ए और एक था बी। तो अल्टरनेट में क्या होगा, अल्टरनेट के अंदर अगर मैं आपको बताऊं तो ए बी फिर से ए बी फिर से ए बी, इस टाइप का अरेंजमेंट अगर मुझे देखने को मिलता है तो इसको मैं नाम दे दूंगा क्या, अल्टरनेट कोपोलीमर। क्लियर हुई ये चीज मेरे ख्याल से आपको। अल्टरनेट कोपोलीमर्स के अंदर क्या होगा, अगर अल्टरनेट अरेंजमेंट हमको देखने को मिलेगा मोनोमर्स का तो उसको हम नाम दे देंगे अल्टरनेट कोपोलीमर्स। क्लियर है। सेकेंड टाइप की अगर इसी के अंदर हम लोग बात करें तो सेकेंड टाइप में आपको अगर बताऊं तो वो क्या हो जाएगा मेरा, सेकेंड टाइप में वो जाएगा ब्लॉक कोपोलीमर। अब इसको मैं अभी यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ क्योंकि अभी मैं आपको डिटेल में इनके बारे में और जानकारी दूंगा, ठीक है, जस्ट इसी वीडियो के अंदर। फिर पहले टाइप में बता देता हूँ। तीसरा टाइप जो हो सकता है दोस्तों ग्राफ्ट कोपोलीमर, एंड चौथा जो हो जाएगा मेरा रैंडम कोपोलीमर, ठीक है। तो अल्टरनेट मैं आपको बता चुका हूं, अब मैं आपको ब्लॉक, ग्राफ्ट और रैंडम के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, ठीक है। यहां तक कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं अल्टरनेट से ही, क्योंकि इसकी कुछ और प्रॉपर्टीज है जो भी आपको जाननी चाहिए, ठीक है। तो क्या बोला, अल्टरनेट कोपोलीमर्स के अंदर polymer comprising of alternating A and B units. अब ए एंड बी यूनिट्स का मतलब क्या है यहाँ पर, ए एंड बी यूनिट्स नहीं है, इसको यूनिट्स की जगह हम इसको मोनोमर्स भी कह देते हैं, monomer, क्योंकि सिंपलेस्ट यूनिट को ही हम लोगों ने monomer कहा है। फर्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो जो अल्टरनेट ए और बी का अरेंजमेंट है तो वहां पर उसको हम अलग नाम दे देंगे क्या, अल्टरनेट कोपोलीमर, ठीक है। The order is regularly followed throughout the chain. ध्यान रखिएगा कि जो ऑर्डर है पूरी चेन के अंदर थ्रू आउट the follow होता है। अगर किसी ने बोला A B A B A B, ये अल्टरनेट अरेंजमेंट है और कोई ने फिर से यहां पर बी ला दिया, तो दोस्तों ये हमारा अल्टरनेट कोपोलीमर नहीं रहेगा, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, जो सेकंड पॉइंट है वो ये कह रहा है कि जो ऑर्डर है आपको थ्रू आउट पूरी चेन के अंदर फॉलो होना चाहिए, ठीक है। आगे इसमें बात करें अगर हम तो द चेन को किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं वो आप देख सकते हैं, मैं भी आपको लिख के बताया था कि A B A B A B A B A B A B A B, ये क्या है, अल्टरनेट अरेंजमेंट यहाँ पर है और इसी को इस टाइप से हम लोग रिप्रेजेंट कर देते हैं। किस टाइप से, ए बी और ये एन। ठीक हुआ, क्लियर हुई ये चीज। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों ब्लॉक कोपोलीमर की। ब्लॉक कोपोलीमर के अंदर क्या होता है, polymer comprising of regular alternating blocks of A and B units. A और बी मोनोमर्स बोलो या फिर ए और बी अल्टरनेटिंग ए और बी यूनिट्स जो हो गए या मोनोमर्स हो गए, ये क्या करते हैं दोस्तों, इनके ब्लॉक्स हमारे अल्टरनेट तरीके से या रेगुलर अल्टरनेटिंग ब्लॉक्स इसके अरेंज होते हैं। सिंपल सा बोला क्या कि polymer comprising of regular alternating blocks of A and B units, उसको हमने नाम दे दिया क्या, ब्लॉक कोपोलीमर। ठीक है, इसके अंदर भी जो ऑर्डर है दोस्तों रेगुलरली फॉलो होना चाहिए थ्रू आउट the chain. और इसको किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं आप देख सकते हैं। ब्लॉक, यहाँ पर अगर आप देखेंगे ब्लॉक मतलब कि एक से ज्यादा पहले देखो आपको पहले पांच ए दिखे, फिर पांच बी दिखे, फिर से पांच ए दिखे और पांच बी दिखे। दोस्तों ये जो एक है पांच monomer का एक सेट है, इसको हमने नाम दिया है क्या, ब्लॉक दिया है। ठीक है, तो मैंने यही कहा है polymer comprising of regular alternating blocks. जैसे कि मान लो इसको सपोज मैं एक्स बोल देता हूं, ये वाई बोल देता हूं, ये फिर से मेरा एक्स है, फिर से मेरा वाई है। तो आप देखेंगे ये एक अल्टरनेट कोपोलीमर का ही मुझे फील दे रहा है। लेकिन यहाँ पर एक्स जो है, एक्स क्या है मेरा, पांच बार ए है, वाई जो है पांच बार बी है, मतलब जो पांच बी टाइप का monomer है उसका कंबाइन करके मैंने वाई बनाया है। तो ये ब्लॉक कोपोलीमर समझ में आया कि मतलब क्या है कि बहुत सारे सेम टाइप के मोनोमर्स पहले कंबाइन हो जाते हैं, फिर सेम टाइप के मतलब बहुत सेम नंबर ऑफ दूसरे टाइप के मोनोमर्स कंबाइन होते हैं और आपस में जुड़ जाते हैं। ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये भी आपको क्लियर हो गया होगा कि ब्लॉक कोपोलीमर कैसा दिखता है, क्या होता है। क्लियर है। यहाँ पर भी आपको एक चीज ध्यान रखनी है दोस्तों, सेम का same order throughout the chain follow होना चाहिए। अगर चेन में डेविएशन आता है तो वो हमारा ब्लॉक कोपोलीमर नहीं रहेगा, वो क्या हो जाएगा उसकी बात मैं भी करूंगा। ठीक है, अब इसके अंदर थर्ड टाइप का जो रहेगा दोस्तों वो है ग्राफ्ट कोपोलीमर। ग्राफ्ट, ग्राफ्टिंग आपने पढ़ी होगी, ग्राफ्टिंग क्या होता है, लेकिन मैं उस पर नहीं जा रहा हूं। ग्राफ्ट में सिंपल सी बोलूंगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, polymer जिसके अंदर main chain is comprising of one type of monomer and other monomer forms the branches. जैसे कि ये कोई मेरा पेड़ था, इस पेड़ पे मोटी मोटी डालियां थी, ये मोटी मोटी डालियां थी एक टाइप की, और इसमें क्या हो गया, पतली पतली डालियां फिर से आ गई, तो ये दूसरी टाइप की। तो ये पतली पतली डालियां को अगर मैं बी बोल देता हूं और ये मोटी वाली डाली को अगर मैं ए बोल देता हूं, तो ऐसे ही टाइप के polymer को क्या कह देते हैं हम लोग, ग्राफ्ट कोपोलीमर। कि ये सेम टाइप की ए ए यूनिट्स थी मेरे पे, मेरे पास, और जो इसकी ब्रांचिंग हुई है वो क्या हो गई, बी यूनिट से हो गई। ठीक है, तो ऐसे पर्टिकुलर टाइप के polymer को हम लोग नाम दे देते हैं ग्राफ्ट कोपोलीमर। दोस्तों ये जो ग्राफ्ट होता है एक एग्रीकल्चरल के अंदर एक प्रोसेस होती है जिसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, कोई एक पेड़ लेते हैं, ठीक है, कोई एक पेड़ पहले से होता है, इस पेड़ के अंदर थोड़ा सा क्या करते हैं, मैं एग्जैक्ट मुझे, मैं वो नहीं बता रहा हूँ, जस्ट प्रोसेस बता रहा हूँ। यहाँ पर एक कट लगाते हैं और एक दूसरे पेड़ की स्टेम लेकर आते हैं, उस स्टेम को यहाँ पर इसके अंदर ज्वाइन कर देते हैं और इसको थ्रेड की मदद से या कुछ और भी मटेरियल की मदद से टाई कर देते हैं। तो ये जो प्रोसेस होती है इसको हम लोग बोलते हैं ग्राफ्टिंग। उसी के आधार पर इसको नाम दिया गया है क्या, ग्राफ्ट कोपोलीमर, क्योंकि ये एक सेम टाइप की चेन थी, इस सेम टाइप की चेन जो कि एक यूनिट से मिलकर बनी थी, उस यूनिट के अंदर दूसरी एक यूनिट को हमने ब्रांच में जोड़ दिया है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ग्राफ्ट कोपोलीमर भी आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। Therefore for being a graft copolymer the polymer must be branch. ये नेसेसरी कंडीशन है कि किसी भी polymer को अगर ग्राफ्ट कोपोलीमर कहना है तो वो क्या होना चाहिए, मस्ट बी ब्रांच्ड होना चाहिए। अगर उसके अंदर ब्रांचिंग नहीं होगी तो वो ग्राफ्ट कोपोलीमर हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। मेरे ख्याल से ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। दोस्तों लास्ट टाइप का जो कोपोलीमर है वो है हमारा रैंडम कोपोलीमर। जैसे कि नाम से ही क्लियर हो रहा है रैंडम, रैंडम का मतलब क्या हुआ दोस्तों, अनऑर्डरली अरेंज्ड, अनऑर्डरली अरेंज्ड मतलब जिसके अंदर कोई भी अरेंजमेंट हमको नहीं दिख रहा होगा उसको हमने नाम दे दिया क्या, रैंडम कोपोलीमर। मतलब कि सिंपल सा अगर मैं कहूं जो ए और बी यूनिट से ये क्या हो, रैंडमली अरेंज्ड हो, ठीक है, रैंडमली अरेंज अगर है, अरेंज्ड है, तो इस पर्टिकुलर टाइप के कोपोलीमर को नाम दे दिया गया रैंडम कोपोलीमर, ठीक है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर बता सकता हूँ इसके बारे में कुछ जानकारी। देखो, polymer in which no regular order of arrangement is followed by the monomer units, ठीक है। जो monomer यूनिट्स है जैसे कि कौन-कौन सी, ए और बी, ये कोई भी एक रेगुलर अरेंजमेंट फॉलो नहीं कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट अगर इसी के अंदर बात करें किस तरह से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो आप देख सकते हैं कि पहले पांच ए एक साथ आ गए, दो बी आ गया, फिर एक ए आ गया, फिर इतने सारे बी आ गए, फिर इतने सारे ए यूनिट्स आ गए। तो देख सकते हैं आप ये क्या है, रैंडमली अरेंज्ड है, कोई भी एक रेगुलर ये पैटर्न इसके अंदर हमको नहीं देखने को मिल रहा है। तो ऐसे टाइप के polymer को नाम दिया गया है क्या, रैंडम कोपोलीमर, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमने नेचर ऑफ को या नेचर ऑफ polymer के हिसाब से polymer को हमने, सॉरी, नेचर ऑफ monomer के हिसाब से polymer को क्लासीफाई कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं यहाँ पर बात करने वाले हैं कि classification on the basis of intermolecular forces, ठीक है दोस्तों, कि जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस है उनके हिसाब से हम इनको कैसे क्लासीफाई करते हैं उसकी बात हम लोग करेंगे।
दोस्तों वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से यहाँ पर कंक्लूजन दे देता हूँ कि हमने आज की वीडियो में क्या-क्या देखा। हमने आज की वीडियो के अंदर बात की दोस्तों कि जो हमारे, अ, क्या बोलते हैं polymer से, उसको हमने क्लासीफाई किया किसके बेसिस पर, on the basis of the nature of monomer, जो कि हमारा हो सकता है होमोपॉलीमर एंड कोपोलीमर। होमो में हम बात करते हैं सेम monomer यूनिट रिपीट होती है और को के अंदर अलग-अलग यूनिट्स रिपीट होती है। फिर हमने बात करी को के अंदर कि जो monomer यूनिट्स है उनके रिलेटिव अरेंजमेंट के हिसाब से हमने इसको अलग-अलग टाइप में क्लासीफाई किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं alternate copolymer, block copolymer, graft copolymer and random copolymer, इन सबको मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। सो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और डिटेल में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर जरूर विजिट करें। Thank you.